दोस्तों अगर आप एक EMI card लेने का सोच रहे हैं तो बजाज फिंसर्व EMI card आपके लिए best options हो सकता है इसमें आपको 2 लाग तक का limit दिया जाता है जिससे आप online, offline, easy shopping कर सकते हैं इसमें आपको जो interest rate लगता है, वो 0 लगता है, मतलब कि आपको एक भी पैसा extra pay नहीं करना है और सबसे अच्छी बात क्या है कि आप इस card को online हे आवेदन करके बना सकते हैं और अपने mobile phone से ही इसको handle भी कर सकते हैं तो किस परकार से हमें बजाज फिंसर्व का EMI card online आवेदन करना है, लिमिट मिलने वाला है सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको step by step life process के साथ दिखाने वाले हैं आपको वीडियो में continue बने रहना और अगर हमारे चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को subscribe कर ले और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और share कर देना चलिए गाइस बिनादरी के होगा करते हैं फटा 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 से इस वीडियो को सुरू उसके लिए आपको हमारे वीडियो के description box में एक link मिलेगा उस पे click करेंगे direct आप इस page पे आ जाएंगे इंस्टा EMI काड़ वाले page पे आ जाएंगे यहां पर आपको बजाज फिंसरों का EMI काड़ का डेमो कुछ इस परकार से दिया गया है आप यहां पर देख सकते हैं दो लाग तक का आपको limit दिया जाएगा OTP फिल करके आपको submit कर देना है अगला page आपके सामने कुछ इस परकार से instant approval का आ जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हैं कि तीन step में आप अपने EMI काड़ को apply कर सकते हैं और activate भी कर सकते हैं पहला step में आपको कुछ basic details फिल करना उसके बाद verify details करना उसके बाद activate कर लेना card को तो सब से पहले आपको अपना यहाँ पे full name इंटर करना यहाँ पर अपना date of birth इंटर करेंगे अपना pain number यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज आ जाएगा, Congratulations, Your Approved Insta EMI Card Limit, यहाँ पर आपको लिमिट आपका देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पर कार्ड में आपका नाम देखने के लिए मिल जाएगा, और यह कार्ड आपका कितना दिन तक भैलिड है, आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं, 2020 से 2030 साल के लिए इस कार्ड का वैलिडिटी दिया गया है, हमारा जो लिमिट है 1,25,000 का है, आपका लिमिट आपके सिबील स्कोर या आपके, आपका लिमिट आपके हिसाब से यहाँ 100 करेगा, आपके यहाँ पर 70,000 भी कर सकता है, 2,00,000 भी कर सकता है, हमारा यह वाला लिमिट है, अब आपको यहाँ पर इस कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए, आपको नीचे प्रोसीड वाले उप्शन पर क्लिक करना है, जैसे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, KYC वेरिफिकेशन प्रोसेस का पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपेन होकर आजाएगा, अब यहाँ पर आपको एक KYC कम्लीट करना होगा, उसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्सन दिख रहा होगा, गेट KYC डन यूजिंग डीजी लोकर, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने, साइन इन टू यॉर अकाउंट का ऑप्सन आ जाएगा, यहाँ पर आपको अपने अकाउंट में साइन आपने डीजी लोकर के अकाउंट में, यहाँ पर आपको दो आप्सन दिया गया है, मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, या फिर आधार नंबर या यूजर नेम से कर सकते हैं, बिसिकली आपको हम बता दे कि, अगर आपका dg locker में account नहीं बनाया तो उसके लिए हमने एक Galaxy वीडियो बनाई हुई है कि आप फर्स्ट रहें किस परकार से अपना dg locker बना सकते हैं अपने documents को किस परकार से वहां find करके रख सकते हैं तो उस वीडियो के लिंक सेक्षिद स्वाति नेगे विए उस समय आपको एक सफिदी का सिक्षिडिटी पिन क्रिएट करने के लिए कहा जाता है उसी पिन को आपको यहां पर sign in वाले option पे click कर देना है जैसे sign in पे click करेंगे आपके सामने verify OTP का page आजाएगा तो आपके mobile number पे एक OTP यहां पे send किया गया होगा तो OTP यहां enter करेंगे and submit वाले option पे click कर देंगे आपके सामने एक permissions का page आएगा तो यहां पर आपको guys allow कर देना है डीजी लोकर best KYC का page आपके सामने आ जाएगा तो यहां पर देख सकते है KYC eligible documents आपको यहां दो documents का option आ रहा है आधार card and driving license आप जिसको भी select करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से select कर लेंगे यहां आपका document so कर जाएगा अभी just हम यहां पर आधार card से KYC करने वाले यहां select वाले option पर click करेंगे जैसे click करेंगे तो आपके आधार card से आपका details जो है guys face कर लेगा यहां पर आपका photo, आपका name, आपका date of birth आपका address वगेरा सारा कुछ यहां पर कर जाएगा, basically आपको यहां पर confirm वाले option पर click करके next कर देना है अगला जो step है, वो verify details का complete हो जाएगा तो यहां पर आपके सामने last details आगया है यहां पर relation details आपको fill करना होगा जैसे का आपको यहां पर option दिख रहोगा mother, father, आप इस post का name यहां पर fill कर सकते हैं आप अपने हिसाब से यहां किसी को भी select कर सकते हैं और यहां पर relation name इंटर करना है जैसे का हमने mother का select किया होगा यहां पर हमें mother's का name इंटर करना होगा father's का अगर आप यहां पर select करते हैं तो father's का name यहां पर आपको enter करके इस्टोर्स में कर सकते हैं बजाज फिंसर ओनलाइन इस्टोर में कर सकते हैं e-commerce partners में कर सकते हैं basically इन तीन options में सारे दुकान वगेरा आ जाते हैं तो आपको यहां पर अभी कुछ नहीं करना है first time आपको card को activate करने के लिए 599 रूपी का amount पे करना पड़ता है तब ही जाके आपका card activate होगा उसके लिए आपको यहां पर पेनाओ का option दिख रहा है आपको simply इस पर क्लिक कर देना है आपके सामने select payment method का page आ जाएगा तो यहां पर आप UPI, net banking, debit card, credit card से अपना payment कर सकते हैं तो simple सा process है आपके पास अगर phone पे Google पे पेटियम हो गया रहा है तो आपकी UPI से ही कर लेंगे जैसे आपका payment success होता है तो आपके सामने payment successful का page कुछ इस प्रकार से आ जाएगा अब यहां पर आपका transaction, reference number, transaction, status, successful यहां पर सो कर जाएगा अब नीचे आपको options दिखेगा view card and activate now card अभी आप यहां से अपनी card को भी देख सकते हैं हमने पहले अपना card देख लिया है तो अभी हम card को नहीं देखने वाले card को activate करेंगे activate करने के लिए आपको activate now वाले option पे click करना है और अपने card का e-mandate करना है तो guys आपका जो EMI का पैसा है वो आपके account से automatic कर जाएगा आप guys आपको यहां पे दिमाग नहीं लगाना है कि आपका पैसा आपके account से ज्यादा तो नहीं कर जाएगा कुछ नहीं है इमेंडेट हर कुछ में होता है जैसे का अगर आप गाड़ी वगेरा भी finance करते हैं आपको वहां पे इमेंडेट करना होता है यह facility आपको दी जाती है आपके सुईदा के लिए क्योंकि आपका account में balance रहेगा तो हर महीने आपका EMI कर जाएगा तो यहां पर आपको उसी का account number डालना है जिसके नाम से card है अभी जश्ट हम यहां पर अपने card holder का name इंटर करेंगे यहां पर IFC code इंटर कर देंगे और अपना account नमबर है उसको अच्छे से यहां फिल कर देना है और यहां पर account type का option दिख रहा होगा तो आपको यहां पर current select करेंगे और आपको terms वाले box पे क्लिक करके submit कर देना है तो जैसे submit करेंगे आपका जो card है पुरी तरह से activate हो जाएगा आप अपनी card को कहीं भी use कर सकते है आप बात करेंगे आपने card को हम किस प्रकार से handle करेंगे उसके लिए friends आपको basically play store से बजाज फिंसर यूपिया पे ल दिया हुआ उस mobile number को इंटर करके आपको इस app में verify login कर जाना है उसके बाद आपका यहां पे card सो कर जाएगा तो next video में आपको बता देंगे कि आपको online shopping वगएरा किस परकार से करना है अपना card वगएरा कहां पे सो करेंगा तो normal सा fund है अगर आप खुद से भी करना चाहते है आप कर सकते हैं आप ट्राइ करके देखें इस application को install करके और login करके आपको सारा कुछ अच्छे से समझ में आएगा बाकी कुछ समझने के लिए next video का वेट करें आपको जल्दी एक video मिल जाएगी बजाच फिंसर्व EMI card को कैसे use करेंगे तो आसा करते ही कि इस video के माधियम से आप बजाच फिंसर्व का EMI card online apply करना सीख गये होंगे चोटी से जानकारी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इसी तरके इंप्रमेटिक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर गये बेल आइकन को अल पे किलिक कर ले मिलते एक न अजाइब करेंगर अगर करेंगर क मिलाइक करेंगर ले औरे खो वीडियो और इस तरकेंगर।